Hello my dear students, you are welcome to my channel Daya Soni. देखिए, पिछली दो वीडियोस में हमने आपको प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का और पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज़ कहाँ पर होगा, आ, कौन से शब्द आएंगे जब होगा, ये बताया था। अब इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ कहाँ पर होना है। ठीक है, यानी कि कौन से वर्ड्स हमको दिखाई देंगे सेंटेंस में कि हम तुरंत पहचान जाएंगे कि यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ होगा। ठीक है, तो फिर से शॉर्टकट ट्रिक्स की एक और <clears throat> video है छोटी सी कि हम current correct form of verb कैसे फिल करेंगे। ठीक है, तो देखिए, यदि वाक्य में निम्नलिखित शब्दों का यूज़ किया गया हो तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का प्रयोग करेंगे। ठीक है, ये जो शब्द हैं ये यदि हमारे सेंटेंस में हैं तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करेंगे। ठीक है, ये शब्द हैं बच्चों, देखिए, now, now means होता है अब, स्टिल अभी, एट this time इस वक्त, ठीक है, एट this time इस समय या इस वक्त, एट this moment इस क्षण या इस पल, ठीक है, एट प्रेजेंट, लगभग सभी मिलते हुए शब्द हैं ये, इनसे अपन पहचान जाएंगे कि हमें यहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करना है फिलअप में। एट this moment इस क्षण या इस पल, एट प्रेजेंट अभी वर्तमान में या इसी वक्त, टुडे आज, नाउअडेज यानी कि आजकल, नाउअडेज का मतलब क्या होता है बच्चों, आजकल, और लुक यानी देखो, <clears throat> कोई चीज़ घटित हो रही है और हम उसको दिखाते हैं किसी को तो कहें कहें तो हम प्रेजेंट कंटिन्यूस का यूज़ करेंगे। और देखिए लिसन यानी सुनो या सुनिए, यानी ये भी चीज़, कोई भी घटना जो प्रेजेंट में घटित हो रही है, इसके लिए ये शब्द लुक, लिसन वगैरह इस तरीके के वर्ड्स आते हैं। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं बच्चों। She is still sleeping, वह अभी तक सो रही है या अभी भी सो रही है या अभी सो रही है। अभी से और सो रही से मतलब अभी तक सो रही है। हम्म, तो यहाँ पर देखिए स्टिल वर्ड यूज हुआ है बच्चों, तो हमने क्या लगाया, <clears throat> sleeping, I N G form लगाई, V one plus I N G, और इज, स्टिल हमारा हो गया, वैसे ग्रामेटिकली देखें तो एडजेक्टिव, हम्म, समय वाला, टाइम वाला, adjective of, adjective of time. और तो हमने यहाँ लगाया is sleeping, यानी प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में जो पहचान है is M R plus V one plus I N G, वो लगाते हुए हमने स्टिल की वजह से यहाँ पर इस टेंस का यूज़ किया है, ठीक है। Today I am not going to college, आज मैं कॉलेज नहीं जा रहा हूँ। तो इसमें क्या है कि, अ, ये अभी की घटना है, वर्तमान की घटना है कि आज मुझे कॉलेज नहीं जाना है, तो I am not going to college. Look the lion is chasing the deer. देखिए <clears throat> जो शेर है वो हिरण का पीछा कर रहा है। तो यहाँ लुक वर्ड से आपको समझ में आया कि यहाँ कंटिन्यूअस टेंस यूज करना है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस यूज करना है। Nowadays I am, uh, writing a story. Next example है बच्चों कि आजकल मैं एक कहानी लिख रहा हूँ या लिख रही हूँ। नाउ अ डेज का मतलब क्या होता है बच्चों? आजकल, जैसा कि वर्ड मीनिंग्स में हमने बता दिया था। Nowadays I am going writing a story, आजकल मैं एक स्टोरी लिख रही हूँ या लिख रहा हूँ। तो ये हो गए वो शब्द जिनसे हम पहचान पाएँगे कि कहाँ पर हमें प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का यूज़ करना है। Thanks for watching my videos. और बच्चों यदि किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम हो, कुछ समझ में नहीं आया हो, तो आप कमेंट बॉक्स में, अ, पूछ सकते हैं। I will definitely reply your question. Okay, thanks.